नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन करेंगे आर्य कंपटीशन की जो हिस्ट्री की बुक है दोस्तों, अभी नई वाली आई है, उसमें दोस्तों पाषाण काल के महत्वपूर्ण प्रश्न। इसका दोस्तों एक वीडियो आ चुका है जो पेज नंबर नौ से लेके नौ से लेके तेरह तक बनाया था। आज वाला दोस्तों जो वीडियो है ये रहेगा दोस्तों पेज नंबर चौदह से लेके सोलह तक। पेज नंबर चौदह से सोलह तक जो इम्पोर्टेंट है दोस्तों प्रश्न, वो सारे के सारे मैं लेकर आया हूँ आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पहला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है कि जोगदहा, बम्बूरी, रामपुर आदि पुरापाषाणकालीन स्थल किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात या आंध्र प्रदेश? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश में स्थित है। इसकी व्याख्या देख लेते हैं थोड़ी, देख लीजिए। ये सभी उच्च पुरापाषाणकालीन स्थल है। भीमबेटका भी इनमें से एक है। भीमबेटका भी दोस्तों मध्य प्रदेश में है। भीमबेटका से भारत में गुफा चित्रकारी के प्राचीनतम पाषाणकालीन साक्ष्य मिलते हैं। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर यह रहा। प्रश्न ये है दोस्तों कि उच्च पुरापाषाण काल की हड्डी निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा कहाँ से मिली है? उच्च पुरापाषाण काल की हड्डी निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा कहाँ से मिली है? लोहदा नाला, पटने, इमाम गांव या सोरापुर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लोहदा नाला। ये दोस्तों बेलन घाटी इलाहाबाद के लोधा नाला से हड्डी निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा मिली है, याद रखना। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है कि शत्रुमुर्ग के अंडे के खोल के टुकड़े पर कुरेद कर बनाई गई लाइनें कहाँ से मिलती है? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। शत्रुमुर्ग शत्रुमुर्ग के अंडे के खोल के टुकड़े पर कुरेद कर बनाई गई लाइनें कहाँ से मिली है? पटने, चौपानी मांडो, आदमगढ़ या लोटेश्वर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पटने। ये पटने दोस्तों महाराष्ट्र में पड़ता है। यहाँ से उच्च पुरापाषाण काल की कला के प्रमाण मिलते हैं और ये दोस्तों एक कला का ही प्रमाण है, शत्रुमुर्ग के अंडे के खोल के टुकड़े पर कुरेद कर बनाई गई लाइनें। तो ये कला का प्रमाण है, ये पटने महाराष्ट्र से मिला है, उच्च पुरापाषाणकालीन कला का प्रमाण है। अगला प्रश्न, भारत में मध्य पाषाण काल की शुरुआत किस काल के साथ हुई? भारत में मध्य पाषाण काल की शुरुआत किस काल के साथ हुई? होलोसीन युग, प्लेस्टोसीन, मायोसीन या पेलियोसीन? तो भारत में दोस्तों जो मध्य पाषाण काल की शुरुआत है ये होलोसीन युग के साथ हुई, होलोसीन युग।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। प्रश्न ये है कि मध्य पाषाणकालीन किस स्थल को महासतियों का टीला कहा जाता है? मध्य पाषाणकालीन किस स्थल को महासतियों का टीला कहा जाता है? आदमगढ़, मेहरू, डीह, बागोर या पंचमंडी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बागोर। बागोर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं दोस्तों। बागोर है दोस्तों ये भीलवाड़ा राजस्थान में पड़ता है। इसका उत्खनन दोस्तों वी एन मिश्र ने किया था। ये कोठारी नदी के किनारे है। और दोस्तों बागोर से नर कंकाल एवं व्यवस्थित अंत्येष्टि के प्रमाण भी मिलते हैं, ये भी आप ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भीमबेटका का उत्खनन किसने किया? भीमबेटका का उत्खनन किसने किया? V N Mishra, V S Wakankar, H D Sankalia या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा दोस्तों? V S Wakankar. अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर यह रहा। प्रश्न ये है दोस्तों कि मानव के अस्थि पंजर का सबसे पहले अवशेष कहां से प्राप्त हुआ? मानव के अस्थि पंजर का सबसे पहले अवशेष कहां से प्राप्त हुआ? सराय नहार राय, महदहा, ए बी दोनों या लोटेश्वर। तो दोस्तों मानव के अस्थि पंजर का सबसे पहले अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ? तो सराय नहार राय और महदहा दोनों से, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, प्राचीन झोंपड़ियों का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? प्राचीन झोंपड़ियों का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? पेसरा, चौपानी मांडो, बारा, शिमला या लंगनाज। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पेसरा। नीचे दोस्तों कुछ फैक्ट देखते हैं अपन। यहाँ पर दोस्तों एक ध्यान रखना, प्रश्न ये पूछ ले कि प्राचीन झोंपड़ियों का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो पेसरा से। और ऐसे पूछ ले कि विस्तृत साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं, यानी प्राचीन झोंपड़ियों के विस्तृत साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो चौपानी मांडो से। अब देखिए दोस्तों कुछ तथ्य देखते हैं अपन। हाथी दांत लटकन दोस्तों दमदमा से मिली है। सर्वाधिक समाधान दोस्तों दमदमा से मिले हैं। सर्वाधिक मानव कंकाल दोस्तों लेखिया से मिले हैं। सूक्ष्म पाषाण उपकरण, सूक्ष्म पाषाण उपकरणों के नमूने दोस्तों लंगनाथ गुजरात से मिले हैं। मध्य पाषाण काल के 11 बालू के टीले, जिन्हें दोस्तों टेरा समूह कहते हैं, टेरा समूह है, ये तमिलनाडु से मिले हैं। मध्य पाषाण काल के 11 बालू के टीले जिन्हें टेरा समूह कहते हैं, ये तमिलनाडु से मिले हैं दोस्तों। खोज रॉबर्ट ब्रूस फुट ने की थी, रॉबर्ट ब्रूस, ठीक है। अगला देखिए दोस्तों, भारत में अग्नि का प्रयोग मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण या नवपाषाण काल से हुआ। <coughs> तो ये भी याद रखना आप कि भारत में अग्नि का प्रयोग मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण या नवपाषाण काल से हुआ।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, नवपाषाण काल का प्रमुख औजार क्या था? ये दोस्तों फैक्ट वाला प्रश्न है। नवपाषाण काल का प्रमुख औजार क्या था? तो पत्थर की कुल्हाड़ी। क्या था? पत्थर की कुल्हाड़ी। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। प्रश्न ये है कि भारतीय उपमहाद्वीप में नवपाषाण काल की प्राचीनतम बस्ती सात हजार ईस्वी पूर्व कौन सी है? मेहरगढ़, बुर्जहोम, गुफकराल या जल्लाहल्ली? तो भारतीय उपमहाद्वीप में नवपाषाण काल की प्राचीनतम बस्ती है दोस्तों मेहरगढ़। कौन सी है? मेहरगढ़। तो ये थे दोस्तों पेज चौदह से लेके सोलह तक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न। आगे वाले वीडियो में दोस्तों अपन पेज सत्रह से लेके उन्नीस तक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न करेंगे, फिर दोस्तों बीस से चौबीस तक करेंगे और चौबीस ही पेज हैं दोस्तों प्रागैतिहासिक काल के। चौबीस पेज में प्रागैतिहासिक काल है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।